दोस्तों, आज के Hair Solutions वीडियो में बात सीबोरिक डर्मेटाइटिस के ट्रीटमेंट की। अब तक हम जान ही चुके हैं कि सीबोरिक डर्मेटाइटिस क्या होती है, उसके लक्षण क्या होते हैं, उसके प्रकार क्या होते हैं, वो क्यों होती है, सारी बातें। बने रहिए मेरे साथ और आज के वीडियो में हम जानेंगे सीबोरिक डर्मेटाइटिस का इलाज क्या हो सकता है और इससे जुड़ी और भी बहुत सारी बातें। दोस्तों, पिछले तीन वीडियो में हमने seborrhoeic dermatitis, saebecious glands, sebum और इनके बारे में बहुत कुछ जाना। हमने जाना कि सीबोरिक डर्मेटाइटिस क्यों होता है, हमने जाना सीबम क्या होता है, उसके कंटेंट क्या होते हैं, उसके अंदर क्या-क्या होता है, ये क्या-क्या फायदा करता है, क्या-क्या नुकसान करता है और सीबोरिक डर्मेटाइटिस कितनी परेशान करने वाली बीमारी है। आज हम जानेंगे इसके इलाज के बारे में और वो जानेंगे सात तरीके जिन्हें अपनाकर सीबोरिक डर्मेटाइटिस से निजात पाई जा सकती है। पहला, मेंटेन स्कैल्प हाइजीन। दोस्तों, सीबोरिक डर्मेटाइटिस हमारी स्किन पर और स्कैल्प पर दोनों जगह देखी जाती है। ये एक इन्फ्लामेटरी डिसऑर्डर है जिसके अंदर यीस्ट और सीबम मिलकर इन्फेक्शन क्रिएट कर देते हैं। लाली आ जाती है, ऑयली डैंड्रफ हो जाता है, फ्लेकिंग हो जाती है, स्केलिंग हो जाती है। इसमें सबसे पहले हमें अपनी स्किन को और स्कैल्प को हाइजीन कंडीशन में रखना है, यानी उनके स्वास्थ्य का ख्याल रखना है, उनकी सफाई का ख्याल रखना है। इसके लिए हमें नियमित शैम्पू करना है। दूसरा, डू मेडिकेटेड शैम्पू। दोस्तों, सीबोरिक डर्मेटाइटिस में रूटीन शैम्पू जो हमारी स्किन को, हमारे बालों को, हमारी स्कैल्प को क्लीन करते हैं, वो काम नहीं आते। इसके लिए हमें कुछ स्पेशलाइज्ड शैम्पूज की आवश्यकता पड़ती है जिन्हें हम मेडिकेटेड शैम्पूज या एंटी फंगल शैम्पू कहकर पुकारते हैं। दोस्तों, इस तरह के शैम्पू आयुर्वेदा में, होम्योपैथी में, एलोपैथी में सब जगह अवेलेबल हैं। बात है आपको काम करने की, क्योंकि ये यीस्ट बहुत किस्म की होती है, अलग-अलग प्रकार से आपको ये प्रभावित करती है, अलग-अलग व्यक्ति को अलग-अलग शैम्पू की जरूरत होती है। तो आपकी स्किन के लिए और आपकी बीमारी के लिए क्या सूट करता है ये आपका डॉक्टर ही बेहतर बता सकता है। एक बार आपका डर्मेटोलॉजिस्ट या ट्राइकोलॉजिस्ट या आयुर्वेदा फिजिशियन आपको जो शैम्पू रेकमेंड करे उससे आप नियमित अपनी स्कैल्प की और स्किन की सफाई रखें। नंबर तीन, प्रोटेक्शन फ्रॉम कोल्ड वेदर। दोस्तों, ये देखा गया है कि सर्दियों के अंदर और ड्राई वेदर के अंदर सीबोरिक डर्मेटाइटिस बढ़ जाता है, क्योंकि इसमें हमारी स्किन को उतना मॉइस्चर नहीं मिल पाता, हम पानी कम पीते हैं, ऑयली स्पाइसी मीठा इन दिनों में ज़्यादा खाते हैं और ड्राई विंड होने की वजह से, हवा ड्राई होने की वजह से हमारी स्कैल्प और स्किन सूख जाती है, ड्राई हो जाती है और कोल्ड जब ठंडी हवाएं हमारी चमड़ी से, हमारी स्कैल्प से टकराती हैं तो ये इन्फेक्शन को बढ़ा देती हैं, फंगल इन्फेक्शन ज़्यादा हो जाता है और सीबम की प्रोडक्शन ज़्यादा होने की वजह से ये सर्दियों में एग्रीवेट हो जाती हैं। तो अपने आप को हमें सर्दियों के मौसम से बचाना है, ठंडी हवाओं से बचाना है और सूखे वाले माहौल से, वातावरण से बचाना है। नंबर चार, मैनेज स्ट्रेस। दोस्तों, ये देखा गया है कि यदि आप तनाव में हैं तो सिबोरिक डर्मेटाइटिस बढ़ जाती है, इसलिए आपको अपने तनाव को, अपने स्ट्रेस को मैनेज करना है। यदि आप चिंताग्रस्त रहेंगे, तनावग्रस्त रहेंगे तो ऑयल ज़्यादा बनेगा, सीबम ज़्यादा बनेगा और यीस्ट के साथ मिलकर ज़्यादा इन्फ्लेमेशन करेगा, रेडनेस करेगा, डेंड्रफ करेगा। तो इसलिए यदि आपको किसी भी तरह का स्ट्रेस है तो उसे मैनेज करने के लिए आप अपनी डाइट का ध्यान रखें और मेडिटेशन जरूर करें। नंबर पाँच, don't use hot water for bath. दोस्तों, नहाने के लिए सर्दियों में हमें गर्म पानी की ज़रूरत होती है, लेकिन ज़्यादा गर्म पानी या हॉट वाटर हमारी स्किन को और ज़्यादा ड्राई कर सकता है और सिबोरिक डर्मेटाइटिस को एग्रीवेट कर सकता है, फ्लेक्स को बढ़ा सकता है, हमारी स्कैल्प को ग्रीसी कर सकता है या हमारी स्किन के अंदर acne कर सकता है। तो इसलिए बहुत ज़्यादा गर्म पानी का इस्तेमाल आपको नहाने के लिए बिल्कुल नहीं करना है। नंबर छः, avoid chemicals on your scalp. दोस्तों, हमने पाया है कि ज़्यादा केमिकल्स हमारी स्कैल्प के लिए नुकसानदायक होते हैं और जब सिबोरिक डर्मेटाइटिस वाली स्कैल्प के ऊपर ज़्यादा केमिकल, ऑयल, जेल, कलर या इस तरह की चीज़ें अप्लाई की जाती हैं तो हमारी स्किन को, हमारी स्कैल्प को नुकसान कर सकती हैं। तो जितना हो सके आपको इन केमिकल से बचना है और अपनी स्कैल्प और स्किन के लिए इनको बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना है। नंबर सात, कंसल्ट योर डॉक्टर. दोस्तों, जब आपको सिबोरिक डर्मेटाइटिस इन उपायों से ठीक नहीं हो जो ऊपर बताए गए हैं, तो आपकी जिम्मेदारी है अपने चिकित्सक से संपर्क करना। इसके लिए आप अपने फैमिली फिजिशियन को भी दिखा सकते हैं, डर्मेटोलॉजिस्ट को भी दिखा सकते हैं और एक ट्राइकोलॉजिस्ट को भी दिखा सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। लेकिन इसमें देरी ना करें, क्योंकि सिबोरिक डर्मेटाइटिस अगर एग्रीवेट हुआ, लंबे समय तक रहा, तो आपकी स्किन के इन्फेक्शन बढ़ाने के साथ साथ ये आपके बालों की रूट को भी नुकसान पहुंचा सकता है और आपको परमानेंट स्कारिंग एलोपेशिया की स्टेज तक ले जा सकता है। तो इसलिए जैसे ही आपको लगे कि ये बीमारी आपके बस में नहीं है, ठीक नहीं हो रही घरेलू उपायों से और आपके किए जाने वाले सारे कामों से, तो आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। दोस्तों, ये थी वो सात बातें जिन्हें ध्यान में रखकर आप अपनी सिबोरिक डर्मेटाइटिस से निजात पा सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियोस आपको अच्छे लग रहे होंगे। यदि आपको लगता है ये सब जगह जाने चाहिए और लोगों के भी काम आने चाहिए तो इसे शेयर अवश्य करें। और यदि आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें नोटिफिकेशन बेल के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।